नमस्कार, कैसे हैं आप? मोहम्मद आजम खान और मनीष सिसोदिया दोनों भ्रष्टाचार के मामले में जेल गए। आजम खान सजायाफ्ता अपराधी होने के बाद भी जेल से बाहर हैं भ्रष्टाचार के मामले में, और आजम खान तो सौ से ज्यादा शतक पार कर चुके हैं एफआईआर में, लेकिन सिसोदिया मात्र एक एफआईआर में पस्त हो गए। सिसोदिया जमानत पर बाहर नहीं आ पाए, सुप्रीम कोर्ट तक से जमानत नहीं मिल पाई सिसोदिया को। सिर्फ सिसोदिया ने कई नखरे किए, बीवी को गंभीर बीमारी बताया, उसके बाद भी high court ने कई बार उसकी जमानत रद्द कर दी। सुप्रीम कोर्ट में सिसोदिया की जमानत टलती चली गई। उस सिसोदिया की जिसे केजरीवाल ने धरती पर सबसे काबिल शिक्षा मंत्री, सबसे सुयोग्य और ईमानदार शिक्षा मंत्री बताया। तो सवाल यह है कि सिसोदिया और आजम खान में फर्क क्या है? आजम खान को Uttar Pradesh में माफिया भी माना जाता है, सिसोदिया तो अभी माफिया का कद पा नहीं पाए हैं। आंदोलन से निकली हुई पार्टी के ईमानदारी के ठेकेदार हैं सिसोदिया। तो उस मनीष सिसोदिया और आजम खान में फर्क क्या है? दोनों भ्रष्टाचार में गिरफ्त में आए। आजम तो सजा याफ्ता भी हो गए, फिर भी छुट्टा घूम रहे हैं। दोनों के वकील congress के कद्दावर नेता हैं, इतने कद्दावर कि माना जाता है कि एक ऐसे वकील हैं जो देश के कानून मंत्री रहे, कद्दावर मंत्री रहे और जो दावा करते हैं और कानून की गलियारे में माना भी जाता है कि high court के जज बनने के लिए एक समय में इनके आशीर्वाद की जरूरत होती है। एक वीडियो तो वायरल भी हो गया अभिषेक मनु सिंघवी का। लक्ष्मीमल सिंघवी के बेटे अभिषेक मनु सिंघवी बाप के नाम पर भी बड़े वकील बन गए। rahul gandhi के वकील हैं तो rahul gandhi को जमानत दिलवाने, rahul gandhi को राहत दिलाने में यही सिंघवी आजकल काम आते हैं। सिंघवी की ताकत ऐसी रही कि पवन खेरा को जब गिरफ्तार किया गया एयरपोर्ट से, तो उन्होंने अदालत में पेश तक नहीं होने दिया, लोअर कोर्ट के बदले सुप्रीम कोर्ट से जमानत दिलवा दी। वही सिंघवी मनीष सिसोदिया के वकील हैं high court और सुप्रीम कोर्ट में।
लेकिन इस सिसोदिया को जमानत नहीं मिल पा रही है, जेल से बाहर नहीं आ पा रहा सिसोदिया। साल भर होने को है, सिसोदिया जेल की रोटी तोड़ने को भी बस है, लेकिन आजम खान मौज ले रहा है जेल के बाहर। दोनों में फर्क बस इतना है कि सिसोदिया के पास सिंघवी जैसा वकील है और आजम खान के पास सिब्बल जैसा ताकत। दोनों के ताकत में कमी नहीं है, लेकिन सिंघवी अभी सिब्बल नहीं बन पाए। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण यह है कि दोनों के ऊपर भ्रष्टाचार का केस है। आजम के, के बारे में कुख्यात होने के बाद भी आजम के लिए कहा जाता है कि आजम का भ्रष्टाचार शिक्षा से जुड़े हुआ है। वो जौहर यूनिवर्सिटी बना रहे थे और उस जौहर यूनिवर्सिटी बनाने में करोड़ों का गबन किया हुआ है। लेकिन सिसोदिया कहने के लिए तो शिक्षा मंत्री है, लेकिन उसके ऊपर आरोप शराब माफियागिरी का है। बस आरोप में इतना बड़ा फर्क है कि सिसोदिया सांस नहीं ले पा रहा जेल से बाहर, और इतना गंभीर आरोप होने के बाद भी आजम खान मौज में रहा। आजम खान के ऊपर आरोप पांच हजार करोड़ के गबन का भी है। इतना पैसा आजम खान के पास कहां से? लेकिन इस सिसोदिया को देखिए तो इस सिसोदिया इतना बड़ा गबन अभी कर नहीं पाया। दिल्ली जैसे छोटे राज्य में लूट भी कितना मचा पाता, पंजाब जैसे राज्य या फिर बड़े राज्य में होता तो शराब माफियागिरी का ये खेल और बड़ा होता। दरअसल ये मामला इसलिए कि आजम खान जैसा माफिया, जिसे कहा जाता है कि पश्चिम Uttar Pradesh में जिसका वर्चस्व है, एक समय में Uttar Pradesh जैसे राज्य का अघोषित चीफ मिनिस्टर हुआ करता था आजम खान। आजम खान का खौफ ऐसा था कि थर्राते थे Uttar Pradesh के तमाम गुंडे और पुलिस अधिकारी। आजम खान का डीएसपी हुआ करता था आले हसन, उसके खौफ में तो Uttar Pradesh के डीजीपी कहते हैं कुर्सी छोड़ दिया करते थे। तो सोचिए आजम खान के गुर्गों की ऐसी हैसियत थी तो आजम खान का क्या रहा। वो आजम खान आजकल फंस गया है और 100 से ज्यादा केस हैं, फिर भी वो जमानत। सिसोदिया के पास एक केस है, फिर भी वो जेल में है। ये फर्क भ्रष्टाचार में भी नैतिकता से जुड़ा हुआ है। दरअसल आजम खान ये कह सकता है कि उसने शिक्षा की माफियागिरी की है, लेकिन ये शराब की माफियागिरी है। वैसे आजम खान पे कई सारे आरोप हैं, लेकिन असली आरोप जो मूल आरोप है वो शिक्षा में भ्रष्टाचार का। दरअसल शिक्षा में भ्रष्टाचार का आरोप तो सिसोदिया पे भी लग रहा है, आज न कल सिसोदिया उसमें भी जेल जाएगा। लेकिन ये शराब माफिया होने का आरोप, दरअसल सिसोदिया ने नैतिकता का आवरण ओढ़ा आम आदमी पार्टी और केजरीवाल ने, और पंजाब में माल कमाने के लिए पंजाब के बनियों को, पंजाब पंजाब के व्यापारियों को दिल्ली में शराब घोटाला करने का, शराब के नाम पर लूट करने की छूट दे दी।
सिसोदिया उसी में जेल। ये दरअसल नैतिकता का पतन है और इसीलिए सिसोदिया जेल में है और आजम मौज ले रहा। फर्क यह भी हो सकता है कि सिब्बल की थोड़ी ताकत ज्यादा होगी, सिंघवी की थोड़ी कम। लेकिन कोई वकील जब अदालत में जिरह करता है तो अदालत में कहा जाता है कि वो दलीलों की अदालत होती है। चूंकि सिसोदिया का पाप ऐसा है कि सिंघवी संभवतः उतनी मजबूती से फाइट नहीं कर पाते होंगे। तो ये फर्क है दोनों के भ्रष्टाचार में, और इसी फर्क के कारण सिसोदिया का जेल से निकलना मुश्किल हो पा रहा। जिस सिसोदिया के लिए ताल ठोककर केजरी कहते थे कि cbi के पास, ईडी के पास कोई सबूत नहीं है, उसने इतने सबूत पेश कर दिए कि जेल की चार दीवारी लांघना सिसोदिया के लिए मुश्किल हो गया है। और 100 पार एफआईआर के बाद भी आजम छुट्टा घूम रहा है। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।